प्रतिबंद लगा था उसको लिएकर किसानों में बड़ी नाराज़गी हुई थी तो कहा गया था कि एक फैक्टर था किसान आपसे दूर हो गया क्या हम माने कि अब इन चार पांच महिनों में किसानों की नाराज़गी अब दूर हो चुकी है देखे ये बात सही है कि इनर की सरकार हमेशा ये विचार करती है कि अपने पास कुल मिला कर देश में पैच की कितनी अविलेबिलिटी होने वाली है हमको कितने पैच के आवशकता है और उसके आधार पर फिर एक्सपोर्ट करना की नहीं इसका विचार करती है क्यूंकि हमने पुराने समय ये भी द सिती हमारे उपर ना आए इसलिए केंदर सरकार ने कुछ निर्णे लिये लिकिन किसानों का भी हम उनको भी दोश निर सकते उनको लगता है कि अगर निर्याद शुरू रहती है तो उनको डोमेस्टिक मार्केट में भी अच्छा भाव मिलता है और इंटरेशनल मार्केट में भी अच्छा भाव मिलता है फॉर्चुनेटली अभी आप देखे तो मार्केट का भाव बहुत अच्छा है अभी तो 3700 रुपे तक भाव चला गया है तो इसलिए अभी और केंदर ने भी कुछ शर्ते तो रखे हैं लेकिन निरियात को भी परमिशन दी है तो मुझे लगता है कि अभी इस प्रकार से उस चीज को लेकर कोई किसानों में प्राबलेम है ऐसा मुझे नहीं लगता है एक और चीज है और बीच में आपको यादोगागा अपने भी एक बड़ी मुहीम जलाई थी कि लिए कि लिए क्या के जा रहा है है नवी मुह नहीं बाएज भागागा था आप खुद भी इस पॉर्ट पर गए थे तो क्या फरजी दस्तावेज ही बन रही है आपने तो उस सम बंगलादेशी citizens यहां घुसे उनको हम identify करें और उनको हम deport करें अपने देश में problem यह है कि बंगलादेश के साथ हमारी जो border है बड़ी है वो थोड़ी पूरस भी है और जिस प्रकार से पश्चिम बंगाल के सरकार का रवया रहा है एक प्रकार से पश्चिम बंगाल की सरकार यह बंगलादेशियों के लिए welcoming इस प्रकार के रवये के साथ वहां काम करती रही है और फिर यह लोग आकर केवल पश्चिम मंगाल में नहीं बसते वहां तो कोई उद्योग है नहीं पश्चिम मंगाल में इनको रोजगार तो मिलता नहीं है तो यह लोग फिर मुंबई आ क्योंकि कोई स्टेक्स तो होते नहीं है तो ड्रग डिलिंग में भी यह लोग है अलग अलग प्रकार की एक्टिविटी में भी है इसले हमने बहुत कड़ाई के साथ लगातार हम लोग कोंबिंग करते हैं लगातार इंटलिजन्स बेस ऑपरेशन करते हैं ताकि जहां पर भ बहुत जोज से पकड़ाई जरांगे साथ जो लगातार इसकी मोहीम चला रहे हैं वो काफी कुछ आपको ही निशाने पर रखे रहते हैं यह मुद्दा ठंडा हो रहा है आप लोगों इसको सुल्धाने की दिशाने प्रयास किया है दिखें महाराष्ट्र की राजनिती में म उनका बाशन समापत होता है जहां तक मराठा आरक्षण की इस सारी मुहीम का सवाल है तो हमारी सरकार दे मराठा समाज को दस प्रतिशत आरक्षण दिया है और वो कंटीने उड़े है वो चैलेंज हुआ है लेकिन कोट ने उसके उपर स्टे नहीं दिया है और अभी हम मराठा आरक्षण अमने रखा अभी जितना हमारे आडमिशन्स हुए उसमें भी 10% रखा अब उनकी जो मांग है वो मांग यह है कि मराठा समाज को OBC में आप आरक्षण दीजिए अब मैं तो यह सवाल पूछता हूँ कि मेरे उपर तंस कसा जाता है यह मेरे उपर आरोप क जाते हैं मैं तो खुले आम और आपके भी नैशनल टीवी से सवाल पूछता हूँ कि इस मुद्दे के उपर शरत पवार साब उद्धो ठाकरे जी और नाना पटोले जी या कॉंग्रेस पार्टी अपना रुख स्पष्ट करके दिखाए अगर उनमें हिम्मत है मैं में लिया जाए ये जो जरांगे पार्टी इनोंने मांग रखिये इस मांग पर उनकी पार्टी की भूमी का क्या है नहीं बता सकते हैं डुप्लिकेट काम चल रहा है मराठा समाज को एक प्रकार से ये लोग सब बरगलाने का काम कर रहे और मैं ऐसा मानता हूँ कि ये सारी चिज़े धीरे धीरे मराठा समाज को भी समझ रही है इसलिए इसको चुनावी मुद्दा अगर हम माने तब भी मैं ये मानता हूँ कि मराठा समाज हमारे साथ रहेगा जब मैं मुक्य मंत्री था तब हम लोगों ने मराठा समाज के लिए अन्ना से पटिल आर्थिक वविक पिछले चे सालों में एक लाख मराठा उद्यमी हमने तयार कर दिये और आज वो सारे के सारे लोग एंप्लोई नहीं है एंप्लॉयर है हमने सार्थी जैसी विवस्ता खड़ी की तो मराठा समाज के जो युवा है वो आएज बने आईपीएज बने में पास हुए वो डॉक्टरेट किया वो प्राध्यापक बने यह सारी विवस्ता हमने किये लोगों ने इस चीज़ को देखा है तो मुझे लगता है कि अभी जिस प्रकार से जरांगे पाटिल के पीछे चुपकर हमारे विरोधी तीर चलाना चाहते ज्यादा समय चला पाएं उद्धो ठाकरे ने कहा था कि नशे में चूर बंदर एकनाथ शिंदे जी और फड़नविस जो दिल्ली में बैठे लोगों के निर्देश पर बोल रहे हैं देखिए उद्धो ठाकरे जी पर मुझे तरस आता है एक समय था हिंदुर उदे समराठ शिवसेना प्रमोग बाड पुश्री पर आते थे अब उद्धो जी को तीन दिन दिल्ली जाकर बैठना पड़ता है सुनिया जी की अपॉइंट्मेंट का इंतजार करना पड़ता है और सुनिया जी को जब मिलते तो सुनिया जी फोटोग्राफ भी नहीं निकालने देती बिना फोटोग्राफ के उनक देश के प्रदान मंतरी को मिलने जाते हैं, मम्ता जी भी जाती है, देश के प्रदान मंतरी को मिलने के लिए विपक्षिनिता भी जाते हैं, सारे मुख्य मंतरी जाते हैं, क्योंकि अगर अपने प्रदेश का विकास करना है, तो देश के प्रदान मंतरी को तो मिलना ही पड़ तो अब मुझे बताईए, लाचारी कोन कर रहा है? लेकिन वही मैं रिसर्ट कर रहा है, मैं तो इतनी सारे कमेंट्स हैं, वन लाइनर्स आपके खिलाफ, मेरी गुगलियें फसे फड़नुई शरत पावार कह रहे हैं, मैं खटमल को चुनाओती नेता, उद्धर ठाकरे कह रहे हैं, तो कैसा लगता है अपको एक परसनल अटाइक जब आप पर होता है? मुझे इसके आदत है, मैं आपको एक बात बोलता हूँ कि हम तो बगवान शुव को मानने वाले हैं, इसलिए जहर भी पीते हैं और फिर भी जीते हैं। और तेखिए, कुल मिलाकर आप अगर देखेंगे, तो ये लोग सिर्फ बुलने में हैं, सिर्फ बातों में हैं। और हम तो हिंदी में कहते हैं, जो गरशते हो बरसते नहीं हैं, ये गरजने वाले लोग हैं, बरसने वाले लोग हैं। देवें जी, हम लोग तो दिल्ली साय है, हमें एक ही सवाल का जवाब तो जानना चाहेंगे, जो शायद, दिल्ली के लोग ज्यादा जानना चाहते हैं, यहां के लोग भी, मीडिया में, दिल्ली में, जारो तर बड़ी जोर की चर्चा है, कि देवें जी, दिल्ली आ रहे हैं, बिजे भी के अध्यक्ष बन के देखिया ऐसी चर्चाय चलते रहती है मैं तो कई बार यह मानता हूँ कि कुछ खबरे ऐसी होती है कि जिस समय खबर देनी है जगा भी बाकी है और कोई खबर नहीं है तो उस समय ऐसी खबरे चलाई दी जाती है मैं आपको बहुत स्पश्टूरूप से कहना चाहता हूँ मेरी पारटी को मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ मेरी पारटी को यह पता है मेरी महराष्ट में क्या जरूरत है इसलिए मेरी पारटी मुझे महराष्ट में रखेगी में महाराष्ट में रहूंगा लेकिन जिस दिन मेरी